Welcome to my channel friends, thanks for joining. Friends, आज के वीडियो में आप जिन इंसानों को दूध हज़म नहीं होता है, दूध हज़म ना होने की क्या वजूहात होती हैं, इसके अलावा दूध हज़म ना होने की सूरत में क्या अलामत इंसान के अंदर ज़ाहिर होती हैं, और इसके अलावा जिन अफराद को दूध हज़म नहीं होता है उनके लिए दूध के लिए क्या मुतबादल या क्या अल्टरनेटिव जो है वो दूध के बजाय इंसान के लिए जो है वो ढूंढा गया या इसका हल जो है वो क्या ढूंढा गया, आज के वीडियो में आप ये जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल के आइकन पे भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नए आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो है वो सबसे पहले देख पाएंगे। तो टॉपिक की तरफ आते हैं फ्रेंड्स। इंसान जो है वो गाय, भैंस, भेड़, बकरी जैसे पालतू जानवरों का दूध जो है वो पीते हैं, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मजमूई तौर पर हमारी दुनिया में पैंसठ फीसद सिक्सटी फाइव परसेंट लोग आबादी जो है वो दूध दूध को पी नहीं सकती या अगर पी लिया जाता है तो इनके लिए इसको हज़म करना जो है वो बहुत मुश्किल होता है। तो जिन अफराद को दूध जो है वो हज़म नहीं होता उनमें अलामत जो ज़ाहिर होती हैं वो ये हैं: पेट में अफारा, फूला हुआ महसूस होना, लूज मोशन या पोटियाँ लग जाना, मतली, दिल ख़राब होना या फिर पेट में दर्द होना जो है वो शामिल है। I think जो दूध पसंद नहीं करते या पी नहीं सकते हैं, इन अफराद की मैं पर्सनली ऑब्जर्व किया हुआ है। ऐसे अफराद जो होते हैं, ज़ाहिर बात है दूध क्योंकि पी नहीं सकते हैं या पीना पसंद नहीं होता, तो ऐसे लोगों ने अपने लिए अल्टरनेटिव जो है वो खुद ही ढूंढ लिए होते हैं, या फिर ये कह लीजिए कि ह्यूमन नेचर में ये ह्यूमन नेचर है ऐसे इंसानों की कि ऐसे अफराद होते हैं जो दूध तो नहीं पीते हैं लेकिन इनसे बनी हुई चीज़ों को जो है वो खाना पसंद करते हैं। यानी मिसाल के तौर पर अगर आम घरों में बात की जाए तो ऐसे अफराद जो होते हैं जो दूध नहीं पीते हैं तो वो चाय लाजमी पीते हैं, जो कि ज़ाहिर बात है दूध से ही बनती है, लेकिन ये क्योंकि डायरेक्ट पीने की बजाय एक अल्टरनेटिव बन जाता है, एक मुतबादल बन जाता है और ऐसे अफराद के लिए पीना आसान हो जाता है जो कि दूध को जो है वो डायरेक्ट नहीं पी सकते हैं। और अगर कभी किसी के कहने पर ज़बरदस्ती पिया भी जाए तो ऐसे अफराद के लिए पीना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि पीने से इनको जो है वो उल्टी उल्टी जैसी सिचुएशन होती है जो कि अलामत में शामिल है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है कि इंसान को दूध हज़म ना होने की वजह क्या होती है या फिर दूध को नापसंद करने की क्या वजूहत होती हैं। इसकी सबसे बुनियादी वजह जो है वो इंसान में लड़के या लड़कियों में बलोगत या फिर नो उम्री जो कि टीन एजेस होती हैं, इसमें लैक्टोज को हज़म करने की सलाहियत जो है वो ख़त्म हो जाती है। लैक्टोज एक शक्कर है जो कि दूध और इससे बनी हुई अशिया में अशिया में पाई जाती है और इंसान की इस सिचुएशन से या इस हालत से मुराद ये है कि ऐसे इंसान का निज़ाम इन्हज़ाम जो है वो गाय, भैंस, भेड़ और बकरी वगैरह के दूध में पाई जाने वाली जो शक्कर होती है जिसको लैक्टोज कहा जाता है, उसको तहलील करने का या हल करने की सलाहियत जो है वो नहीं रखता है।
इसके अलावा इसकी दूसरी वजूहात में इंसान के अंदर हज़म करने की जो इस्तिदाद होती है, सलाहियत होती है, काबिलियत होती है, उसकी अदम मौजूदगी जो कि ज़ाहिर बात है इंसान के अंदर जीनियाती होती है, जेनेटिक डिसऑर्डर होता है, जेनेटिक डिसऑर्डर होता है यानी पैदाइशी होता है, यानी इंसान के अंदर ये पैदाइशी होता है, यानी जिन अफराद को ये मसला होता है ये इनमें जेनेटिक जीनियाती ख़राबी की वजह से ऐसा होता है। तो ऐसे अफराद जिनको ये मसला होता है तो तो इन अफराद को इस बात का ख़ुसूसी तौर पर ख्याल रखना चाहिए, इन्हें ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए कि इन्हें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। लेकिन लैक्टोज़ वाली जो अशिया होती हैं उनसे परहेज़ करना होता है। लेकिन ग़िज़ाई अज्जा और तवानाई से भरपूर दूध जो कि एक मुकम्मल ग़िज़ा समझी जाती है, दूध जैसी चीज़ को तर्क करना तो ज़ाहिर बात है इसके लिए मुतबादल इस्तेमाल करना जो है वो इंसान के लिए लाजमी होता है, ताकि जिस्म में जो ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा होते हैं उनकी कमी वाक़ ना हो जाए। इसके अलावा दूध ना हज़म होने की जो वजह है वो ये है कि लैक्टोज़ की क्योंकि मौजूद ना होने की सूरत में दूध जो है वो हज़म ना हज़म होने की जो वजह बनता है वो है टैक्टीज़ कहलाने वाला एक जुज़्ब होता है, एक खामरा होता है जो कि हमारे जिस्म में मौजूद जो छोटी आंत होती है, छोटी आंत के खुलिये जो है वो इस खामरे को जो है वो बनाते हैं। जब दूध जो है वो छोटी आंत के इब्तदाई हिस्से में दाखिल होता है तो इन टैक्टीज़ की कमी की वजह से या फिर गैर मौजूदगी गैर मौजूदगी की वजह से लैक्टोज क्योंकि खून में जज़ब होकर जो है वो इसका हिस्सा बनकर आगे जो है वो इसकी कमी या फिर गैर मौजूदगी की वजह से लैक्टोज जज़ब होकर खून का हिस्सा जो है वो नहीं बनता और ये आगे चला जाता है। बैक्टीरिया इस लैक्टोज की जो है वो मुरम्मत करते हैं, जिसके नतीजे में होने वाली जो जो तब्दीली है उसमें ज़्यादा मकदार में जो है वो गैस पैदा होती है। ये गैस हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन का जो है वो मुरक्कब होती है और इससे परेशान कुन और परेशान कुन अलामत जो है वो इंसान के अंदर ज़ाहिर होती हैं। और दूध हज़म ना होने की वजह क्योंकि पहले भी बताई गई है जो कि जीनियाती है यानी जेनेटिक डिसऑर्डर है। हमारे जिस्म में L C T genes lactase बनाने का काम जो है वो करते हैं। एम सी एम सिक्स यानी एम सी एम छः जीन जो है वो डी एन ए की एक ख़ास तरतीब जो है वो बनाते हैं, इसको कंट्रोल करते हैं, जो कि बच्चों के अंदर जो तब्दीलियां हो रही होती हैं, सने बलोगत नौ उम्री का जो टाइम होता है उसमें ये जीन्स जो है वो अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन ये जीन जो है वो मुख्तलिफ इंसानों पर मुख्तलिफ तरह से जो है वो असरअंदाज होता है, यानी ये कुछ इलाकों या मुल्कों के लोगों को दूध को हज़म करने में जो है वो मदद करते हैं, जब जबकि दूसरे खित्ते या इलाके के लोगों के लिए दूध को हज़म करना जो है वो किसी मुसीबत से कम नहीं होता है। नेक्स्ट इसका हल जो है वो क्या है, यानी ऐसे अफराद जिनके लिए दूध को हज़म करना जो वो मुश्किल होता है उनके लिए हल क्या है। इंसान के इस मसले का इलाज तो नहीं होता है और इसका हल ये है कि।
लैक्टोज से पाक दूध जो है वो पिया जाए, या फिर ये है कि दूध दूध की मदद से कोई ऐसी चीज़ बनाई जाए जिससे इसमें मौजूद जो लैक्टोज है उसकी मकदार को जो है वो कम किया जा सके। जो कि ज़ाहिर बात है इंसान जो है वो पुराने वक्त से ही मुख्तलिफ़ तरीके अपनाता रहा है और इसके लिए चीज़ें जो है वो बनाता रहा है। दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा तो नहीं है, लेकिन ग़िज़ाइयत से भरपूर ज़रूर होती है। इसमें प्रोटीन होते हैं, विटामिन होते हैं, जिनमें विटामिन ए, बी ट्वेल्व और डी जो है वो शामिल होता है। लैक्टोज जिस्म को जो है वो बहुत सी मादनियात जज़ब करने में जो है वो मदद देता है, जिनमें मैग्नीशियम और जिंक जो है वो शामिल है। और इसके अलावा दूध जो है वो कैल्शियम का एक बेहतरीन ज़रिया है, लेकिन दूध क्योंकि मुकम्मल ग़िज़ाइयत होने के बावजूद इंसान के लिए, कुछ अफराद के लिए ये मुसीबत थी कि इसको पूरी तरह हज़म जो है वो इंसान नहीं कर सकता था। तो इसके लिए शुरुआत में इसमें मौजूद जो लैक्टोज है इसको कम करने के जब वो इंसानों ने काफ़ी तरीके ढूंढे। एक तरीका दूध दूध से दही और पनीर को जब वो बनाया जा सकता है, ऐसा इंसानों ने तरीका ढूंढा, जिनमें दही और पनीर ऐसी दो चीज़ें हैं जिनमें लैक्टोज की मकदार जो है वो कम होती है और ये मकदार क्योंकि ऐसे इंसानों के लिए नेमत की तरह होता है, यानी काबिल कबूल होती है, क्योंकि इनमें लैक्टोज की तादाद जो है वो कम होती है, जिसकी वजह से इंसान जो है वो इन चीज़ों को हज़म जो है वो कर पाते हैं। यानी दूध और पनीर जो है वो ऐसे अफराद के लिए जिनके अंदर लैक्टेज जो है वो पैदा करने की सलाहियत जो है वो कम होती है, इनके लिए दही और पनीर जो है वो एक नेमत की तरह होता है, जो कि दूध का एक मुतबादल है, अल्टरनेटिव है ऐसे इंसानों के लिए। एक तो तरीका इंसानों के लिए ये ढूंढा गया कि या तो ऐसे अफराद दूध की कम मकदार इस्तेमाल करते थे या फिर दूध दही बनाकर जो है वो लैक्टोज की मकदार को जो है वो कम कर लेते थे। और इसके अलावा इसका तरीका जो है वो जो साइंटिफिकली निकाला गया वो ये था कि जिनियाती तब्दीलियाँ करके, यानी जिनियाती तगय्युर या फिर म्यूटेशन करके जो है वो इंसानों के अंदर लैक्टेज को पैदा करने और इंसानों में दूध को पीने की सलाहियत को बढ़ाने के लिए जीनियाती म्यूटेशन का तरीका जो है वो अपनाया गया। यानी आज ज़्यादातर लोग जिनमें doodh hazam karne ki सलाहियत होती है, अगर उनके आबाओ अजदाद या फिर फोर फादर की बात की जाए तो इनका ताल्लुक जो है वो यूरोप से है। इसके अलावा मगरबी अफ्रीका या फिर एशिया में भी ज़्यादातर लोग जो हैं वो जीनियाती तब्दीलियों की वजह से ही दूध को हज़म करने के काबिल जो है वो हुए हैं। अफ्रीका या एशिया के लोगों के अलावा अभी भी अफ्रीका और एशिया के कुछ इलाके ऐसे हैं लैक्टोज वाला जो दूध है उसको हज़म नहीं कर पाते हैं, तो इसके लिए ज़ाहिर बात है दूध और पनीर वगैरह का ऐसे इलाकों में जब इस्तेमाल जो है वो आम है, जो कि मुतबादल है। तो ऐसे अफराद जो कि ज़ाहिर बात है दूध नापसंद होने की वजह से इसे, इसके अलावा दूध से बनी हुई दूसरी चीज़ें भी खाने से परहेज़ करते हैं कि शायद वो खाने से भी दिल ख़राब होगा। तो I think वो आज की वीडियो सुनने के बाद यकीनन अपनी हैबिट्स में या फिर लाइफ या फिर लाइफ में चेंजेस करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें जो है वो इंसान के लिए ज़रूरी होती हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे ग़िज़ाई अज्जा होते हैं। और इसके अलावा ये कहा जाता है कि ये गर्ल्स के लिए या फिर या फिर इंसान की हड्डियों की मजबूती के लिए दूध पीना जो है वो फ़ायदेमंद होता है। तो I think जो लोग ज़ाहिर बात है दूध को नापसंद करते हैं, जो कि ज़ाहिर बात है लैक्टोज़ की वजह से ऐसा होता है, तो आप इसके अल्टरनेटिव जो हैं वो लाजमी इस्तेमाल कीजिए। यानी आपको जो दूध से हासिल होने वाली जो दूध से जो हासिल होने वाली जो ग़िज़ाइयत है वो यकीनन उसके अल्टरनेटिव तरीके से भी पहुंच जाएंगी, जो कि दही, पनीर या फिर दूध से बनी हुई और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उनको खाने की कोशिश लाजमी कीजिएगा, क्योंकि दूध से बनी हुई जो दूसरी चीज़ें होती हैं उनकी वजह से ऐसे अफराद का दिल ख़राब नहीं होगा या फिर हज़म ना होने की कोई अलामत जो वो ज़ाहिर नहीं होगी। वजह ये होगी कि उनके अंदर लैक्टोज़ की जो है वो कमी होती है, जो कि आपको ऐसी चीज़ों को हज़म करने में जो है वो मदद करती है। होप फ्रेंड्स आज का टॉपिक आपके लिए इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहा, तो प्लीज़ मज़ीद अवेयरनेस और आगाही के लिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिली है, कोई बात दिल को अच्छी लगी है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपकी कोई भी क्यूरीज हैं, कोई क्वेश्चन हैं इस टॉपिक के हवाले से, इसको कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।